तो जैसे कि आप लोगों ने पिछले एपिसोड में देखा था, लूफेन और झंगाई के ऊपर वो फॉलन कॉप्स अटैक कर देते हैं, जिनकी लेवल 65 होती है। जहाँ पर उनके अटैक को काउंटर करते हुए लूफेन मनी मन कह रहा होता कि क्या फॉलन कॉप्स, क्या ये ग्रिफिन स्क्वाड के मेंबर है जो कि यहाँ पर मर चुके थे? इसी के साथ वो झंगाई से कह रहा होता है, सीनियर त्यू, वो आखिरी चीज एग्जैक्टली है क्या? तो उसकी बातें सुनते हुए सीनियर त्यू उससे कह रहा होता है, ये चीज काफी ज्यादा परेशान करने वाली है। और इसी के साथ वो अपने ग्रिफिन से उनके ऊपर अटैक करता है और कहता है, मैंने मारना नहीं चाहता। और ये कहते हुए वो वेब ऑफ एक्सट्रीम कोल्ड को यूज करता है, जिससे कि वो वहाँ पे एक स्पाइडर वेब को क्रिएट कर देता है, जहाँ पर वो फॉरेन कॉप्स फंस जाते हैं। जो कि देखते लूफिन कह रहा होता है, सीनियर त्यू, क्या ये कभी आपके सबॉर्डिनेट्स थे? तो उसके बाद सुनते हुए सीनियर त्यू से कह रहा होता है, अभी के लिए चलो यहाँ से, वापस जाने का टाइम आ चुका है। ये कहते हुए वो मुंह घुमाते हुए वहाँ से निकल जाता है। यहाँ पर हम दूसरी तरफ देखते हैं वो सारे फॉरेन कॉप्स नीचे जाके गिरते हैं, जिसमें से एक कॉप्स बाहर निकलते हुए उन दोनों की तरफ देख रहा होता है। इसी के साथ हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर सीनियर त्यू लूफिन से कह रहा होता है, क्या तुम्हें यकीन है? तो लूफिन उससे कह रहा होता है, चाहे वो फॉलन कॉप्स हो या फिर वो कॉलोसल क्रीचर, सीनियर त्यू मैं फ्रंट लाइन की ओर जा रहा हूँ। तो सीनियर त्यू उससे कह रहे होते हैं गुड। इसी के साथ वो ऑफिसर को बुलाता है और उससे कहता है कि बाकी सभी को बुला के लेके आओ। तो वो ऑफिसर कह रहा होता है, वो सभी तो पहले यहाँ पर आ चुके हैं। इसी के साथ हम वहाँ पर बाकी सारे मेंबर्स को देखते हैं, जिनमें से एक पर्सन जिसका नाम लूफे होता है वो कह रहा होता है 78 स्क्वाड के सभी मेंबर यहाँ पर प्रेजेंट है। इसी के साथ हम इसके बारे में बताया जाता है, ये ल्यूफे है जिसकी लेवल 16 है और ये एक लेवल 16 डिवाइन पनिशमेंट नाइट है और ये फर्स्ट स्क्वाड का कैप्टन भी है। इसी के साथ वहाँ पर जो दूसरा पर्सन होता है वो बाहर आते हुए कह रहा होता है, वाह ये तो कितना रेयर मौका है, तो बताइए लॉर्ड झेनमे ने हमारे लिए क्या ऑर्डर दिया है। इसी के साथ में बताया जाता है ये जो पर्सन है ये लू चैंग कॉन्ग है, जो कि लेवल 10 का हॉली शील्ड नाइट है और इसी के साथ ये फर्स्ट स्क्वाड का मेंबर है। इसी के साथ हम वहाँ पर और एक मेंबर को देखते हैं जो कि शैन साई होती है और ये लेवल 10 की सोरिंग ईगल नाइट है, जहाँ पर सीनियर तू यानी कि झेनबे उन लोगों से कह रहे होते हैं, ओल्ड लियो मैंने आज तुम्हारे टीम के लिए एक नया मेंबर अरेंज किया है और ये लूफेन है जो कि ड्रैगन कैपिटल अकेडमी का नंबर 1 है। तो लूफेन उन्हें देखते हुए हेलो कहता है, जो कि देखते हुए वहाँ पर लू चांग कोंग आगे बढ़ता है और उससे हाथ मिलाते हुए उसे कह रहा होता है, ओह ड्रैगन कैपिटल अकेडमी, तो तुम लूफेन हो, वाह मैं भी ड्रैगन कैपिटल अकेडमी से हूँ और मैं क्विंगयून क्लास से ग्रेजुएट हुआ हूँ, वाह ये तो बड़ा कॉन्फिडेंस है, अब तो हम दोनों एक ही टीम में होने वाले हैं। तो लूफेन उससे क्या रहा होता है, ओह एक सीनियर, ऐसा लगता है कि आपने फ्रंट लाइन पर काफी ज्यादा मेहनत की है। तो चांग कोंग उससे कह रहा होता है, चिंता मत करो, तो वैसे भी मैं यहाँ पर एक न्यू मेंबर की तलाश कर रहा था। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि ओल्ड लियू फेई जैनवे से कह रहा होता सर मेरे पास कुछ क्वेश्चंस है। तभी हम देखते हैं कि लूफिन कह रहा होता है सीनियर लियू कैप्टन ल्यूफेई के चेस्ट पर ये जो बैच है आखिर ये किस चीज को दर्शाता है? और यहाँ पर सिर्फ वही है जिन्होंने इस चीज को पहना है। तो उसकी बातें सुनते हुए लू चैंग कॉन्ग कह रहा होता है ये एक मिलिट्री मेरिट बैज है जहाँ पे ओल्ड लियू ने कॉपर बैज को अर्न किया है जो कि उन्हें कैप्टन बनने के लिए क्वालिफाई करती है, जहाँ पर इससे भी हाई रैंक्स के सिल्वर या फिर गोल्ड बैजेस पहनते हैं। इसी के साथ हमारे ग्रिफिन स्क्वाड में सिर्फ आठ लोग हैं जिनके पास गोल्डन बैज है, और जब लॉर्ड तियो इस कैंप पर नहीं होते हैं तो वो जो आठ हायर रैंक के लोग हैं वो हमें चार्ज करते हैं। यहाँ पर हम दूसरी तरफ ओल्ड लियो को देखते हैं जो कि जैनवे से कह रहा होता है कि आप किसी कॉलेज के स्टूडेंट को इंटर्नशिप के लिए यहाँ पर लेके आए हैं और वो भी उसके रिज्यूम को पॉलिश करने के लिए। सर प्लीज ऐसा मजाक मत कीजिए। सेवेंटी एट्थ स्क्वाड की मिशन ये काफी ज्यादा टफ है और इसी के साथ हमारे पास बेबी सिटिंग का टाइम नहीं है। तो उसकी बातें सुनते हुए सीनियर तियो से कह रहे होते हैं एल्डर लियो क्या मैंने कभी मजाक किया है क्या? अगर यहाँ पर कोई खतरा है तो उसकी चिंता मत करो, अगर वो मर जाता है तो ये उसकी प्रॉब्लम होगी ना कि तुम्हारी। और वैसे प्राइवेटली हम दोनों भाई है, लेकिन यहाँ पर मैं तुम्हारा कमांडिंग ऑफिसर हूँ, तो अब से लुफिन तुम्हारे स्क्वाड का एक मेंबर है और उसके साथ सभी की तरह बिहेव करो और यही मेरा ऑर्डर है। तो ये सुनते हुए लूफी कह रहा होता है ठीक है मैं समझ चुका हूँ। और इसी के साथ वो अपने स्क्वाड के पास वापस आता है जहाँ पर से देखते हुए लियू चांग कॉन्ग उससे कह रहा होता है कैप्टन लियू। तभी कैप्टन लियू कह रहे होते हैं शन साई लूफिन को स्क्वाड मीटिंग रूम पर ले जाओ, हम जल्द ही मिशन ब्रीफिंग शुरू करेंगे। जो कि सुनते हुए लूफिन भी थोड़ा सा हैरान होता है। यहाँ पर हम शन साई को देखते हैं जो कि बहुत ही परेशान होते हुए कह रही होती है उफ ये क्या झंझट है। इसी के कुछ समय बाद हमें सेवेंटी एट्थ स्क्वाड मीटिंग रूम का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वो चारों एक जगह बैठे हुए होते हैं, जहाँ पर कैप्टन लियू उन सभी को उस जगह का मैप दिखा रहे होते हैं जहाँ पे वो कहते हैं फॉरवर्ड स्टेशन की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग चार दिन में एक बर्फीला तूफान आएगा और इसका मतलब हमारा ये जो मिशन है ये चार दिनों के अंदर हमें पूरा करना होगा। इसी के साथ आगे के स्टेशन तक आने जाने में दो दिन लगते हैं और एक बार जब हम आगे के स्टेशन पर पहुंच जाएंगे तो हमारे पास सेवेंटी एट्थ रूट पर घूमने के लिए दो दिन होंगे। तो लो चांगकोंग उससे कह रहा होता है दो दिन ज्यादा कुछ देखने और समझने के लिए ये काफी नहीं लगते हैं। कैप्टन लू कह रहे होते हैं एक न्यू टीम मेंबर के साथ इस बार हमारा जो टारगेट है वो हंड्रेड मील की दूरी तय करना है और इसे एक सक्सेस मिशन माना जाएगा। तो उसके बाद सुनते हुए शन साई उससे कह रही होती है यह अभी भी काफी माइल्स है और एक स्टूडेंट के साथ होना इसका ये मतलब है कि हमें उसके साथ नरमी से पेश आना होगा, है ना। तो उसके बाद सुनते हुए लू चांग कॉन्ग उसे चुप रहने के लिए कहता है। यहाँ पर हम लूफिन को देखते हैं जो कि मन मन कहता है अगर हम सक्सेसफुली अनएक्सप्लोर्ड एरिया में एंटर कर सके तो शायद हम the treasure map of the gods को ढूंढ सकते हैं। तभी कैप्टन लू कह रहे होते हैं ये टाइम वेस्ट करने का टाइम नहीं है, अपने ग्रिफिन को तैयार करो और पंद्रह मिनट में यहाँ से निकलने की तैयारी करो। तो उसकी बातें सुनते हुए शैन उससे क्या रही होती है, उफ, ये तो बिल्कुल रोबोट की तरह है, क्या हम उस बर्फीले तूफान के गुजरने तक का इंतजार नहीं कर सकते हैं? तो उसकी बातें सुनते हुए चांग कोंग उससे कह रहा होता है, चलो चलो आखिर हमारे टीम को फ्रंट लाइन किसने बनाया, हमें आगे जाना ही होगा। तभी हम देखते हैं कि कैप्टन लू लूफेन से कह रहे होते हैं, वैसे लूफेन तुम अपने माउंट को स्क्वाड के स्टेबल में रख सकते हो, हमारे यहाँ पर सबसे बढ़िया चारा मिलता है। तो उसकी बातें सुनते हुए लूफेन उससे कह रहा होता है, मेरी माउंट अभी इनफ लेवल की नहीं है तो इसलिए मैं अभी राइड नहीं कर सकता हूँ। तो उसकी बातें सुनते हुए शैन कह रही होती कि क्या मैं तुम्हें कैरी नहीं करने वाली हूँ, अब ये सब कैप्टन लू की प्रॉब्लम है। तो चांग कोंग भी कह रहा होता है, अब तुम क्या करने वाले हो, तो आखिर तुम हमारे स्क्वाड के साथ कैसे उड़ोगे? तो लूफेन उन लोगों से कह रहा होता है, वैसे मेरे बारे में चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है, मैं फिर भी हवा में उड़ सकता हूँ। इसी के कुछ समय बाद हम देखते हैं कि वो सभी हवा में उड़ते हुए आगे बढ़ रहे होते हैं, जहाँ पे हम लूफेन को देखते हैं जो कि उसी विंग को लगा के हवा में उड़ रहा होता है। तो उसे देखते हुए चांग कोंग उससे कह रहा होता है, वाह तुम्हारा ये गियर ये तो बहुत ही ज्यादा बढ़िया है जूनियर। तो ये देखते हुए शैन भी कह रही होती है, ऐसे रियर इक्विपमेंट्स और लॉर्ड ट्यू के अरेंजमेंट के साथ क्या लूफेन की family the dragon capital elite का पार्ट बन सकती है? तो उसकी बातें सुनते हुए कैप्टन लू कुछ भी नहीं कहते। जहाँ पर लूफेन कह रहा होता है, सिस्टर शैन तुम्हारे इस जायंट ईगल माउंट के पास दो बेबी ईगल है, तो क्या ये स्काउट्स है? तो शैन कह रही होती है, अभी बातचीत का टाइम नहीं है, हमें आगे बढ़ना होगा, हम अभी क्लाउड क्लस्टर में एंटर करने वाले हैं। और इसी के साथ हम सामने देखते हैं जहां आसमान में तूफान चल रहा होता है, बिजली जोरों से कड़क रही होती है और वहाँ पर जो बादल होते हैं वो काफी ज्यादा काले होते हैं। तो ये देखते हुए कैप्टन लू कहते हैं, क्लाउड क्लस्टर की अंदर की विजिबिलिटी ये बहुत ही ज्यादा कम है, तो प्लीज सभी लोग अलर्ट रहना। ये देखते हुए चांग कोंग भी कह रहा होता है, हे जूनियर प्लीज हमारे क्लोज रहना और हाँ केयरफुल रहना और प्लीज अलग मत होना। तो उसकी बात सुनते हुए लूफिन कह रहा होता है, हाँ ठीक है मैं समझ चुका हूँ। लेकिन तभी अचानक से एक तूफान आती है और उसे उड़ाते हुए दूर ले जाती है, जो कि देखते हुए लूफेन घबराते हुए मनी मन कह रहा होता है, अरे नहीं मैं पूरी तरीके से उनसे दूर हो चुका हूँ। और इसी के साथ वो चिल्लाते हुए कह रहा होता है, सीनियर कैप्टन लियू आखिर आप कहाँ पे हैं? तभी अचानक से उसके पीछे से एक बीस्ट आता है, जो कि देखते हुए वो काफी ज्यादा हैरान होता है। इसी के साथ वो पीछे मुड़ता है, जहाँ पर वो देखता है कि उसके पीछे जो बीस्ट होता है वो बहुत ही ज्यादा बड़ा है, जहाँ पर इसे स्काई प्रेडिटर लायन कहा जाता है, जो कि करप्टेड कॉर्प्स है और इसकी लेवल 75 है। जहाँ पर ये देखते हुए वो मनी मन कह रहा होता है, एक और करप्टेड कॉर्प्स। ऐसा लगता है कि वो ब्लड मून सिर्फ इंसानों को अफेक्ट नहीं करती बल्कि वो बीस्ट को भी इफेक्ट करती है। ये कहते हुए वो अपने डैगर से उसके ऊपर काफी तेजी के साथ अटैक करता है, जहाँ पर वो मनी मन कह रहा होता है, ये करप्टेड कॉर्पसेस दूसरे मॉन्स्टर से बिल्कुल अलग है, तो मैं यहाँ पर लापरवाही से अपने पेट बीस्ट को समन नहीं कर सकता हूँ। तभी वहाँ पर चांग कोंग आता है और आगे बढ़ते हुए कह रहा होता है, जूनियर मेरे रास्ते से हटो। ये कहते हुए वो काफी तेजी के साथ उस बीस्ट पर अटैक कर देता है, जहाँ पर शैन आगे बढ़ते हुए कह रही होती है, उस प्रेडिटर को और फैंटम्स क्रिएट करने मत दो।
इसकी वजह से मैंने पहले ही एक ईगल खो दिया है। तो उसकी बात सुनते हुए चांगकोंग लूफेन से कह रहा होता है, पीछे मत रहो, ये जो बादल है ये पूरी तरीके से इलाइट मॉन्स्टर से भरे हुए हैं, तो हमें यहाँ से निकलना होगा। इसी के साथ वो अपने पावर से लूफेन को वापस बुला लेता है, जहाँ पर वो उससे कह रहा होता है मैं तुम्हारी रक्षा करूंगा, और वैसे भी हमारे लिए इस तरीके के मॉन्स्टर्स बस रोज का लंच की तरह है। तो ये सुनते हुए लूफेन उससे कह रहा होता है thank you senior, लेकिन मैं बस बैठकर आप सभी को लड़ते हुए नहीं देख सकता हूँ। तो उसके बाद सुनते हुए शैन कह रही होती है नए लोगों को अपनी मर्जी से काम नहीं करना चाहिए, तो टीम के प्लान को फॉलो करो। ये कहते हुए वो भी आगे बढ़ती है, जहाँ पर चैन कांग कह रहा होता है हाँ ये सही है, हम इस स्काई प्रेडेटर लाइन से निपट लेंगे, और वैसे भी हम बहुत टाइम से कैप्टन लू के ऊपर डिपेंडेंट थे, लेकिन अब भी हमारे पास कोई भी बैच नहीं है और अब टाइम आ चुका है कि हम भी आगे आए। तो उसकी बातें सुनते हुए शैन उससे कह रही होती है ये तुम क्या बकवास कर रहे हो, मैं तुम्हारी बातों पर यकीन नहीं कर सकती। तभी वहाँ पे किसी बीस्ट के चिल्लाने की आवाज आती है, जो कि देख लूफिन कह रहा होता है ये उस स्काई प्रेडेटर लायन की आवाज जैसी बिल्कुल भी नहीं लगती। तभी हम देखते हैं कि उस मॉन्स्टर की वजह से वो सभी लोग उसकी तरफ खींचे जा रहे होते हैं। ये देखते हैं सभी लोग कह रहे होते शिट, आखिर ये चीज क्या है। तभी यहाँ पर टैंकॉन्ग सभी से कह रहा होता है शिट, ये तो हेवन डिवोरर है, ये कोई ऑर्डिनरी मॉन्स्टर नहीं है जूनियर, जल्दी से यहाँ से निकलो। तो ये देख लूफिन कहते हैं कि क्या हेवन डिवोरर, और इसी के साथ हम देखते हैं कि उसके पीछे एक बड़ा सा बीस्ट होता है जो कि हेवन डिवोरर है। एंड इसी के साथ ये जो एपिसोड है वो यहाँ पर खत्म होता है। उम्मीद है गाइस तुम लोगों को यह एपिसोड बहुत ही ज्यादा अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी है तो please like and share subscribe जरूर कर देना। तो मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।